आइरन मेन रणवीर सिंग और सनी देोल बने हल्क, बलिवुड में ये बनेंगे एवेंजर्ज, मारवल की फिल्म कैप्टिन मावल की रिलीज के साथ ही सुप्रहीरो सीजन वापस लॉट आया है, इस फिल्म से मारवल फिल्मों की महत्व कांक्षी और मच अवेटेड फिल्म इंफिनिटी वोर कुलन एंड गेम का काउंटर डाउन शुरू हो गया है, अवेजर्ज फिल्मों का क्रेज भारत में भी उतना ही है जितना अमेरिका में और ऐसे में लंबे समय से भारतिये कलाकार भी अवेजर्ज फिल्मों का हिसाब बनने की बात करते आये हैं, ऐसे में बॉलिवूर्ड के कलाकारों को सच में हॉलिवूर्ड की इस मेगा फिल्म का हिसाब बनने का मौका मिला तो कौन सा हीरो के सुप्र हीरो का रूल निभाएगा इसकी एक जलक हम आपको दिखाते हैं ब्लाक विडो का किरदार फिल्हाल तो सकारलेट लिवहानसन ने भाती हैं लेकिन अगर किसी भारती महिला को ये किरदार दिया गया तो इसके लिए दीपिका पद कोन ही सबसे सही चुनाव हो सकती हैं ब्लाक विडो के किरदार को एक्शन के साथ साथ जबरदस एक सप्रेशन भी देने पड़ते हैं और पदमावत और बाजी राव मस्तानी में दीपी का ये साबित कर चुकी है कि उनसे बेहतर अभी कोई और नहीं है थौर का किरदार इस समय आस्ट्रेलिया के डैशिंग एक्टर क्रिस हेम सवर्थ में भाते हैं थौर के किरदार के लिए एक लंबे चावडे एक्टर की जरूरत भी है जो किसी देवता जैसा लगे बॉलिवुड में एक रितिक रोशन ही है जिन्हें ग्रीक गॉड कहा जा किसी से कम नहीं ऐसे में कृष्ट जैसे हीरो का किरदार निभा चुके रितिक के लिए थौर का किरदार निभाना मुश्किल नहीं होगा स्कारलेट विच एक नया और युवा किरदार है इस किरदार के लिए आलिया भट टेक पर फेक्ट फिट हैं क्योंकि स्कारलेट साथी के रूप में मशूर बकी बारंस को लोग बिंटर सोलजर के नाम से जानते हैं क्याप्टन अमेरिका का ये साथी एक जबरदस्ट फाइटर है और लोहें से भी ज्यादा मजबूत हाथ का मालिक है बकी के हिस्से कई मुश्किल सीन आते हैं और इस किरदार के लिए एक ताकतवर अभीनेता की जरूरत है जो बॉलिवुड में पहले सुनील शेटी और अब जॉन निभा सकते हैं गार्डियन ओफ गैलेक्सी की हीरोईन गमोराव का किरदार बेहत संजीदा है और इस किरदार को लोग प्रियर्दाकारा जो संजदाना निभाती हैं बलिवुड से इस किरदार को अनुष्का के आलावा कोई निभा भी नहीं सकता और ये अब इस तरस्वीर को देख कर समझ ही जाएंगे स्टार लॉड अवेजर्ज के युनिवर्स का एक महत्वपून किरदार है स्टार लॉड के किरदार को इस समय क्रिस्प्रेट निभा रही है लेकिन कॉमिक टाइमिंग वाले इस किरदार के लिए भारत में सिर्फ आयूश्मान खुराना ही फिट बैटते हैं वो एक इलियन की प्यार में है, खुद से परिशान है और एक चोर है ऐसे कंप्यूश किरदार को सिर्फ आयूश्मान निभा सकते हैं समय को अपने हाथ में रखने वाले डॉक्टर स्टेज्ज के किरदार के लिए एक गंभीर और शान्त अभिनेता की जरूरत है बॉलेवुड में ऐसा किरदार निभा सकने वाले अभिनेता शाहिद कबूर है शाहिद इस रोल के लिए इसलिए भी अच्छे हैं क्यूकि इस रोल को एक चरहरा अभिनेता निभा सकता है और शाहिद में वो बॉडी लैंग्वेज मौजूद है आइरन में के किरदार के लिए आपको एक खबार भी सोचना नहीं पड़ेगा एक बिगडेल, मनमोजी, अमीर बिजनेसमैन टोनी स्टार के किरदार को रणवीर सिन के आलावा कोई निभा ही नहीं सकता वो विलेन से अपनी बात मनवाता है और किसी की बात ज्यादा सुनता नहीं रणवीर भी अपने आउटलुक में कुछ ऐसे ही है और यही उन्हें आईरन में के किरदार के लिए फिट बनाता है साथ ही रबर्ट डाउनी जूनियर से वो थोड़ा मिलते भी हैं और इसलिए रणवीर इस ओबर आईरन मैन हलके किरदार को चीखने वाला किरदार चाहिए और चीखने में तो बॉलिवोड का एक ही उस्ताद है सनी दियोल उनकी चीखने बॉर्टर फिल्म में दुश्मनों के चक्के चुड़ा दिये थे और जो काम करने के लिए बॉलिवोड हीरोज को डॉयलोग बोलने पड़ते हैं सनी सिर्फ अपनी एक हौंकार में करवा लेते हैं हलका सामा ने रूप्स ब्रूस बैनर उमर में थोड़ा बड़ा भी है तो इसलिए माक रफालों को रिप्लेस कर हलका किरदार सनी दियोल निभा सकते हैं अवेंजर्स के लीडर हैं कैप्टन अमेरिका और कैप्टन के किरदार के लिए रणबीर कपूर ही सुप्रथेट है वो अच्छी बाते करता है अधिकांच समय उसका देल टूडाता है और वो भावक द्रिशों में रोता है रणबीर हिंदी फिल्मों में ये सारे काम करते हैं और इसलिए लगता है कि वो कैप्टन अमेरिका भी आराम से निभा सकते हैं थान्वोस के किरदार ने ही सारी अवेंजर्स फिल्मों को शुरू किया है इंफिनिटी वार्ज में थानोस ने ही अकेले सारे सुप्रहीरोज को परास्त कर दिया थानोस के किरदार के लिए एक दमखम वाले विलेन की जरूरत है जो डायलोग से ज्यादा अपने लुक से लोगों को डरा दे और बॉलिवुड में ये काम संजे दत से बेहतर कौन कर सकता है ब्लाक पैंट्थर मार्वल का वो सुप्रहीरो है जिसे ओसकर के लिए भी चुना गया इस किरदार को अभी चाडविक वोस्मैन निभाते हैं और इसके लिए एक बेहतरीन एक्टर की जरूरत है हिंदी सिनिमा के वर्तमान का लाकारों में वैसे तो विकी कौशल इसे निभाने का दमखम रखते हैं लेकिन अगर हिंदी फिल्मों से बाहर जाना हो तो इस काम के लिए बाहु बली प्रभास से बेहतर कोई नहीं स्पाइडर मैन के किरदार के लिए एक फ्लेकसिबल किरदार की जरूरत है और टाइगर श्रॉप से ज़्यादा फ्लेकसिबल इस वक्त बलेवुड में कुछ नहीं वो स्पाइडर मैन की ड्रेस पहन कर इंस्टाग्राम पर दिख भी चुके हैं और सुपरहीरो का किरदार फ्लाइंग जट भी प्ले कर चुके हैं ऐसे में वो स्पाइडर मैन के लिए सबसे सही किरदार रहेंगे और बाकी लोग फ्लॉप हो भी जाएं टाइगर आपको निराश नहीं करेंगे